देश में आजकल एक अलग सा माहौल है। हिंदुओं की बात हो रही है, हिंदुत्व की बात हो रही है और इस पर राजनीति भी हो रही है। लेकिन दूसरी तरफ फिर तस्वीरें आती हैं कई राज्यों से जहां पर हिंदुओं का जो कोई त्योहार होता है वहां पर पथराव किया जाता है, shobhayatra निकाली जाती है तो उस पर पत्थरबाजी होती है। तो ये दो चेहरे हैं जो इस वक्त देश में दिखाई दे रही है। अब सवाल ये उठता है कि हिंदुओं को टारगेट क्यों किया जा रहा है, कौन टारगेट कर रहा है और क्या ये अब ट्रेंड सा चल गया है कि जब भी shobhayatra निकाली जाएगी या हिंदुओं का कोई भी त्योहार होगा उसमें कुछ ना कुछ दंगे होने ही है? क्योंकि नावेद सर, तस्वीर किसी एक राज्य से नहीं आई बल्कि पांच छह राज्यों से आई और ममता बनर्जी जैसे नेता हैं जो इस तरह के बयान देते हैं कि आप उसे उकसाने वाला बयान भी कह सकते हैं कि अगर हिंदुओं ने ऐसा कुछ किया तो फिर मैं एक्शन लूंगी। आप किस तरह से देखते हैं और क्या आपको लगता है वाकई में ट्रेंड चल निकला है?
देखिए, वो जो ममता बनर्जी ने बयान दिया, उस बयान को आप बिल्कुल कह सकते हैं कि उकसाने वाला। इसलिए पहले तो आप परमिशन नहीं देते हैं, फिर परमिशन दे देते हैं, बहुत जब मीडिया में बहुत हल, हल्ला मचता है उसके बाद आप परमिशन देते हैं और परमिशन देने के बाद ये कहते हैं कि आप मुसलमानों के रोज़े चल रहे हैं, अगर उस एरिया में जाएंगे तो मैं किसी को नहीं बख्शूंगी। मतलब आपने ये कह दिया कि रामनवमी पे जो जुलूस निकलना है उस जुलूस के अंदर दंगे भड़काने की मानसिकता है और इस तरीके से प्रोपगेट किया जा रहा है कि जो ये रामनवमी के नाम पर जितनी भी जगह पे जुलूस निकले वो दंगे भड़काने की मानसिकता से निकले थे।
हम्म।
क्योंकि आप ये देखिए कि हर जगह पर अभी तक हमने ये देखा है कई जगह पर जब कोई मुस्लिम वो होता है, त्यौहार होता है, फेस्टिवल होता है, तो वहाँ पर सिक्योरिटी बढ़ा दी जाती है, पुलिस वो दिखते हैं।
हम्म।
क्या हालात ऐसे हो गए हैं देश में कि अब hindu त्योहारों पर भी ऐसे ही सिक्योरिटी बढ़ानी पड़ेगी? क्योंकि पॉलिटिकल आप देखिए वेंडेटा के तहत इस तरह के बयान दिए जाते हैं, उन बयानों से लोगों को मोटिवेट किया जाता है और उसके बाद आप देखिए अगर ममता बनर्जी ने वो बयान नहीं दिया होता तो शायद वो घटना भी नहीं होती जो वहां पर हुई।
हम्म।
उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? जहां पर पश्चिम बंगाल में अलग-अलग जगह से जो छतों से पत्थर फेंके गए। आप लोग खुद, मैं कहता हूं कि जितने भी व्यूअर अभी हमें देख रहे हैं वो खुद एक बात सोचिए कि क्या ये कोई साजिश क्यों नहीं है, हम क्यों कह रहे हैं क्यों साजिश होती है। बहुत छोटी सी बात है, आप खुद भी सोचिए, आपका घर है, मेरा घर है, हर, हर कोई, आप भी जो है अपने घर पर रहते हैं, क्या आपके घर पे पत्थर होते हैं? पत्थर नहीं होते।
हम्म। नहीं हो।
आप अपनी छत पे चले जाइए, बालकनी में चले जाइए, हम कोई पत्थर जुटा के रखते हैं क्या?
हम्म।
कोई भी आदमी पत्थर जुटा के नहीं रखता। अगर वो पत्थर फेंके गए मतलब वो पहले से वहां पर किसी सोच के साथ रखे गए थे, उसको जुटाया गया था।
हम्म। हम्म।
छत पे किसके पत्थर होते हैं? तो वहां पर लेके आए आप तो कुछ सोच के साथ लेके आए, और अगर वो सोच थी वहां पर तो उनके पीछे इस तरह के जो नेता हैं, जो सरकार चला रहे हैं या कहीं सरकार के बाहर हैं, वो किसी भी उसके हैं, वो इस पे सवाल खड़े करके इस पूरे उसको पॉलिटिकलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं।
तो सिर्फ पॉलिटिकल फायदे से ही सारी चीजें नावेद सर करने की कोशिश की जा रही है, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि जब हम कांवड़ यात्रा को देखते हैं तो मैंने खुद बहुत सारी ऐसी तस्वीरें देखी हैं, सोशल मीडिया का दौर है, आपने भी देखी होंगी कि मुसल, मुसलमान खड़े हो जाते हैं। मैंने खुद मस्जिद के बाहर उनको पानी पिलाते हुए देखा है, जो कांवड़िए निकलते हैं उनकी सेवा पानी वो लोग करते हैं, तो वहां पर बड़ा एक भाईचारा सा दिखाई देता है। बात सिर्फ यूपी की नहीं, बात सिर्फ मध्य प्रदेश की नहीं, बहुत सारे राज्यों से ऐसी तस्वीरें सामने आई हैं। लेकिन रामनवमी पर जो कुछ हुआ उसे आप नजरअंदाज नहीं कर सकते, क्योंकि सबसे लेटेस्ट मामला यही हुआ है। बंगाल ले लीजिए आप, मध्य प्रदेश ले लीजिए, गुजरात ले लीजिए, महाराष्ट्र ले लीजिए, बिहार ले लीजिए, यहां से ऐसी तस्वीरें सामने आई जिसने हर किसी को हैरान किया और सवाल उठाए यहां के नेताओं पर। पश्चिम बंगाल में तो ममता बनर्जी ने साफ-साफ कह दिया था, बिहार की स्थिति भी बहुत ज्यादा अच्छी नहीं है।
बिहार में नीतीश कुमार इधर उधर की बात कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि इधर उधर जो कुछ हुआ है उसके लिए कोई जिम्मेदार है और वो कुछ बताने के लिए तैयार नहीं है।
हम्म।
वो ये बताने के लिए तैयार नहीं है कि बिहार में क्यों उन्हें कर्फ्यू लगाना पड़ा, पांच जिलों में क्यों धारा 144 लगानी पड़ी, क्यों स्कूल बंद करने पड़े, मदरसे बंद करने पड़े, क्यों सरकारी स्कूलों के साथ साथ इंटरनेट सेवा तक बंद करनी पड़ी। इसके ऊपर उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। तेजस्वी भी ट्वीट करते हैं, तेजस्वी कहते हैं इसके पीछे बीजेपी और आरएसएस का हाथ है और वो खुद अभी सरकार चला रहे हैं और सरकार चलाते वक्त वो सीधे तरीके से साजिश को डिकोड करने की बात नहीं कह पाते। hindu बोल रहे हैं कि हम पर पथराव हुआ, जो रैलियां निकाली गई उनके अंदर दिक्कतें हुई। मुसलमान कह रहे हैं कि हमें घर छोड़ के भागना पड़ा।
हम्म।
तो अगर मुसलमान और hindu दोनों ही इस मामले में अगर पिटे हैं या उनके साथ कुछ चीजें हुई है तो इसके पीछे कोई साजिश है और उसकी तो जांच होनी चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और अगर वो पॉलिटिकल साजिश है तो उसकी जांच तो पहले होनी चाहिए, क्योंकि रामनवमी पर देखिए बहुत सारी चीजें हैं जिसे हमें देखने की जरूरत होगी। रामनवमी के ऊपर जो जुलूस निकले, वो जुलूस अगर कोई एक जगह पर होते, वहां पर कोई चीज होती, तो बिल्कुल सही आपने ये बात कही कि पांच राज्यों में दिखाई दिया आपको, पश्चिम बंगाल में दिखाई दिया, बिहार में दिखाई दिया, महाराष्ट्र में दिखाई दिया और उसके बाद साउथ की दो स्टेट में दिखाई दिया आपको।
हम्म। हम्म।
तो कुल मिलाकर आप ये कह सकते हैं कि ये पूरा एक प्री प्लान तरीके से किया गया। और इसमें मुझे जो लगता है कहीं ना कहीं साजिश ये है कि जिस तरीके से ये अब एक शगल चल गया है। आप इससे पहले देखें तो इससे पहले जितने भी hindu त्योहार आ रहे हैं उसके ऊपर माहौल बिगड़ रहा है, बार बार बिगड़ रहा है।
हम्म।
तो क्या हर hindu त्योहारों पर इस तरह से अब पुलिस लगानी पड़ेगी हर जगह पर? क्या हालात इस तरीके से भड़काए जा रहे हैं जिससे कि पिन पॉइंट सिचुएशन हो जाए आने वाले वक्त में?
बिल्कुल, और अमूमन पहले ऐसा नहीं होता था, लेकिन अब ऐसी जो तस्वीरें सामने आ रही हैं थोड़ा सा परेशान भी करती हैं। घर से निकलते हैं तो थोड़ी सी डराती भी हैं कि निकल तो रहे हैं लेकिन अगर किसी shobhayatra में शामिल हो गए तो कहीं पत्थरबाजी का शिकार ना हो जाए। सवाल यही है कि क्या सुरक्षा को बढ़ाना चाहिए और बढ़ाना पड़ेगा या नहीं।
हालाँकि ये मामला अब सुप्रीम कोर्ट पहुँच चुका है। हिंदुओं का जो संगठन है या फिर एनजीओ मेरे ख्याल से जस्टिस फ्रंट फॉर हिंदूज ये करके है ना नाविद सर, तो ये अब सुप्रीम कोर्ट पहुँच गया है, याचिका लगाई है और इस याचिका में साफ तौर पर कहा गया है कि उन सभी के खिलाफ एक्शन लिया जाना चाहिए, उनकी गिरफ्तारियाँ होनी चाहिए जो हिंदुओं की shobhayatra पर या किसी भी जुलूस पर पथराव करते हैं। तो अब सुप्रीम कोर्ट इसमें फैसला सुनाएगा।
मुआवजे की भी मांग की है उन्होंने और साथ ही उन्होंने कहा है कि इस पूरे मसले पर डेट वाइज मतलब एक तय सीमा में ही जवाब दिया जाए, मतलब ज़िम्मेदारी तय होनी चाहिए उस पर्टिकुलर सरकार की, जिन जगह जगहों पर ये घटनाएँ हुई है वहाँ पर उन सारे लोगों को जिम्मेदार बताना चाहिए और नाम सामने आने चाहिए जिसने भी ये किया, नाम सामने आने चाहिए, जो भी उसके लिए जिम्मेदार है वो सामने आना चाहिए, कोई पॉलिटिकल पार्टी है उसके पीछे उसका नाम सामने आना चाहिए, कोई संगठन है उसका नाम सामने आना चाहिए और उसके पीछे वजह क्या है।
हम्म। हम्म।
क्योंकि देखिए आप अगर बिहार में अगर सिचुएशन देखेंगे, बिहार में ये मामला बहुत ज़्यादा बड़ा है, हम देख रहे हैं पिछले कई दिनों से, पहले पश्चिम बंगाल होता है, पश्चिम बंगाल से तस्वीर आती है, उसके बाद बिहार के सासाराम, नवादा और उसके बाद आप बिहार शरीफ, इन जगहों पर सिचुएशन बिगड़ती है।
हम्म।
बिहार शरीफ में तो कर्फ्यू लगाया है, नवादा में भी धारा 144 लगी हुई है।
बिल्कुल।
तो इन जगहों पर अगर आप पूरी तरीके से देखें, गृह मंत्री अमित शाह जाते हैं, गृह मंत्री अमित शाह जाते हैं और वो वहाँ पर जब पहुँचे हैं, ज़ाहिर सी बात है कुछ प्रोटोकॉल होते हैं।
हम्म।
अगर प्रधानमंत्री किसी स्टेट में जा रहे होंगे तो उनका जो स्टाफ होगा या उनकी जो सिक्योरिटी होगी, जो गृह मंत्री की सिक्योरिटी होगी, राष्ट्रपति की सिक्योरिटी होगी, उस स्टेट के हालात पर नजर तो रखेंगे।
हम्म।
उस स्टेट के हालात पर अगर आप नजर रखेंगे तो वहाँ के अधिकारियों, वहाँ के नेताओं, उन्हीं से बात करेंगे। वहाँ पर सरकार आपकी हो या ना हो उससे फर्क नहीं पड़ता।
हम्म।
गृह मंत्री यहाँ पर आने वाले थे, उनके स्टाफ ने राज्यपाल से वहाँ की जायजा लिया। जैसे ही उन्होंने फोन किया, यहाँ से नीतीश कुमार और उनकी पार्टी के लोग जो है ललन सिंह भड़क जाते हैं और ये कहते हैं कि केंद्र सरकार हस्तक्षेप कर रही है और उसके बाद आ, मतलब मामले से दूरी बनाए रखें आप।
हम्म।
इस मामले को डिले किया गया, केंद्र सरकार को जानकारी नहीं दी, उनको दूर रखा और इधर से हम कह रहे हैं कि हम मैनेज कर रहे हैं। बाद में क्या हुआ, आफ्टर ऑल दस कंपनियाँ पहुंचानी पड़ी केंद्र सरकार को अर्धसैनिक बलों की, और उसके बाद जाके हालात अब जाकर काबू में आने की कोशिश में। तो आपका जो माइंडसेट है उस पर बहुत कुछ फर्क पड़ता है कि आप चीजों को बिगाड़ना चाहते हैं या संभालना चाहते हैं। आप ये सोच रहे हैं कि इसका क्रेडिट ये ले लेगा या ये इसके पीछे है जो दंगे भड़का रहा है, या आप उसको सीधे तौर से सिर्फ काम करना चाहते हैं।
हम्म।
आप अपनी जनता के बारे में पहले सोचेंगे या ये सोचेंगे कि यार ये पार्टी इसका माइलेज उठा लेगी ये नहीं उठाएगी।
हम्म।
लोग अगर वहाँ पर गिरफ्तार किए गए, 109 लोग गिरफ्तार हुए हैं बिहार के अंदर, और उन 109 लोगों से सवाल किया जा रहा है, मौतें हुई हैं, एक मौत हुई है, गोलीबारी हुई थी क्योंकि सासाराम में 12 से ज्यादा गोलियाँ चली थी, तो उसमें जो मौतें हुई हैं उसमें भी पुलिस अभी तक क्लियर नहीं कर पाई है कि इसके पीछे कौन है।
हम्म।
और इधर तेजस्वी सबसे बड़े नेता हैं आरजेडी के, और वो कह रहे हैं कि इस पे बीजेपी और आरएसएस का हाथ है।
हम्म।
तो कुल मिलाकर इलेक्शन से पहले माहौल पूरा पॉलिटिसाइज करने की कोशिश है।
हम्म। और ये हर बार चुनावों से पहले देखा भी जाता है, एक बार फिर से देखने की या दिखाने की कोशिश की जा रही है नेताओं की तरफ से अपने फायदे के लिए। बिल्कुल सही कहा कि जनता की सुध आप पहले लेंगे या अपनी राजनीति को चमकाएंगे। खैर जनता समझदार है, वो कहते हैं ना पब्लिक है सब जानती है, तो पब्लिक सब जान रही है, चुनावों में करारा जवाब भी दे देगी। आप बताइए, हिंदुओं को या हिंदुओं की shobhayatra को या उनके त्योहारों को जिस तरह से टारगेट किया जा रहा है, उसके पीछे आपके हिसाब से कौन जिम्मेदार है?